नमस्कार दोस्तों, एंड्रॉइड बडी में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग करने वाले हैं Xiaomi Redmi Note four का एक गेमिंग रिव्यू, जिसमें हम लोग पहले करेंगे छोटे गेम्स जैसे सबवे सर्फर्स और टेम्पल रन जैसी गेम्स खेलेंगे। उसके बाद हम लोग थोड़ा मीडियम गेम्स जैसे नीड फॉर स्पीड और डेड ट्रिगर जैसी गेम्स खेलेंगे। उसके बाद हम लोग हेवी गेम्स जैसे एसफल्ट एट और G T A San Andreas खेल के देखेंगे ये गेम्स इसमें कैसा चलता है। चलिए छोटे गेम से शुरू करते हैं। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं काफ़ी स्मूथ चल रहा है Temple Run two, frame drops या लैगिंग की कोई इश्यू नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सबवे सर्फर्स खेल के देख लेते हैं सबवे सर्फर्स इसमें कैसा प्ले होता है। जैसे कि देख पा रहे हैं सबवे सर्फर्स भी इसमें काफ़ी अच्छा चल रहा है, फ्रेम ड्रॉप्स या लैगिंग की कोई इशू तो नहीं हो रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, थोड़ा मीडियम गेम्स खेल लेते हैं। पहले शुरू करते हैं Need for Speed No Limit से। तो जैसे कि आप लोगों ने देखा नीड फॉर स्पीड काफ़ी अच्छा चला है, इसमें फ्रेम ड्रॉप्स या लैगिंग की कोई इशू नहीं आई है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं और डेड ट्रिगर टू को खेल के देख लेते हैं हम लोग।
तो जैसे कि आप लोगों ने देखा, डेड ट्रिगर भी इसमें काफ़ी अच्छा चला, फ्रेम ड्रॉप्स या लैगिंग कोई कोई इशू नहीं आई है। चलिए G T A San Andreas play करके देख लेते हैं G T A San Andreas इसमें कैसा प्ले होता है। तो जैसे कि आप लोगों ने देखा G T A San Andreas भी इसमें काफ़ी अच्छा प्ले हो रहा है, फ्रेम ड्रॉप्स या लैगिंग की कोई इशू नहीं है। चलिए लास्ट में एसफाल्ट एट खेल के देख लेते हैं हम लोग एसफाल्ट एट इसमें कैसा प्ले होता है। और शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को इसका सेटिंग्स दिखा देता हूँ। देख सकते हैं आप, बाय डिफॉल्ट ये मीडियम में रहता है। मैं इसको हाई सेटिंग्स में करके प्ले करके देखता हूँ हाई सेटिंग्स में ये कैसा प्ले होता है।
तो जैसे कि आप लोग देख पाए गेम प्ले काफ़ी स्मूथ है। हाई ग्राफिक्स सेटिंग्स में भी आप एसफॉल्ट एट को अगर खेलेंगे तो आपको इसमें खेलने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आप आसानी से इसको खेल सकते हैं। और लगभग दस मिनट हो गया है मैं ये सारे गेम्स को प्ले कर रहा हूँ और मुझे बोलना पड़ेगा ये फ़ोन जो है बिल्कुल भी हीटिंग नहीं हुआ है। थोड़ा हल्का सा वार्म फीलिंग आ रहा है लेकिन हीटिंग आप इसको नहीं बोल सकते। तो ये काफ़ी कमेंडेबल है कि इतना सारा गेमिंग करने के बावजूद भी आपको इसमें हीटिंग की इशू नहीं आ रही है। और अगर आप एक हेवी गेमर हैं तो आप इस मोबाइल को खरीद सकते हैं और इसको खरीदने के बाद अगर आप यूज़ करेंगे इसको गेम प्ले के लिए तो आपको गेमिंग करते टाइम हीटिंग की इशू भी नहीं आएगा। तो काफ़ी एक अच्छी बात है ये। तो गेमिंग के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो गेमिंग के हिसाब से ये फ़ोन बहुत ही अच्छा है। ऑलमोस्ट सारे गेम्स इसमें प्ले हो गए बिना किसी प्रॉब्लम के। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को मेरा ये गेमिंग रिव्यू वाला वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो एक लाइक करना मत भूलिए और अगर आप और भी ऐसे वीडियोस देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और भी ऐसे वीडियोस देखने के लिए। अगले वीडियो में आप लोगों से फिर से मुलाकात होगा, तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों और आपका दिन शुभ हो।